सानी देवल के फिल्म डामनी का डायलोग नाई किलो का हाथ तो यह आपको याध ही होगा इतना ही नहीं उनका तारीक पर तारीक वाला डायलोग आज भी खुब बोला जाता है सानी देवल अपने समय के सुपर स्टार है रोमेंटिक फिल्म से कर्या शुरू करने वाले सनी की इमेज एक्षन और एक गुसेल हीरो की बन गई जी हाँ और सन दियुल की पहचान बॉलिवुड के सबसे बड़े एक्षन हीरो के तौर पर होने लगी सनी दियुल बॉलिवुड के उस सुपर स्टार्क में से एक थी जिन्हें 90 के दौर में एक्षन करते देखा देखकर ओडियन्स पागल हो जाते थी थेटर में लोग तालियां पीटने पर मजबूर हो जाते थे इसलिए उस दोर की सुपर हिट अक्ट्रिस भी सनी पाजी के साथ काम करने से कत्रा आती थी क्योंकि उन्हें अपनी इमेज का खत्रा होता था इस बात का खुलासा खुद सानी देवल ने अपनी एक इंट्रिव्यू के दौराद की है जहां पर उन्होंने जिक्र किया बोली वुड की चांद थी यानि की शुरी देवी के साथ आपने सानी देवल को देखा है फिल्म जाल बाज में जी हां बता दे सानी देवी के साथ साथ एश्वर और राय के साथ भी काम करने को लेकर कई खुला सेके सानी ने खायल फिल्म के लिए श्री देवी से संपर किया था लेकिन उन्हें इस फिल्म में काम करने से मना कर दिया बता दे खायल उस समय कि ब्लॉग बॉस सेट्रिक है, इसलिए उन्हें शायद ऐसा लग रहा होगा, जी हाँ, अब आप खुद सूचिए, एक समय सनी देवल इतने बड़े स्टार थे, कोई भी हिरोग उनको कैसे ना कह सकते थे, लेकिन ऐसा हुआ, वैसे भी सनी देवल के करियर को उठा कर देखेंगे, तो शायद ही उन्होंने किसी बड़ी हिरोईन के साथ काम किया होगा, पहले आपको बता दे, सानी देवल के साथ, अगर हम श्री देवी के रिष्टे की बात करें, तो वो बहुत ही अच्छे फ्रेंड थे, भले ही फिल्मों पे उनके जादतर दोनों की जोड़ी नजर नहीं आई है, ले उनके बगने के साथ किया है, भले ही जोड़ी बचल के साथ को बचके साथ किया है, वो बहुत है।